सोचने से कुछ नहीं बदलता, एक फैसले से बहुत थोड़ा कुछ बदलता है, लेकिन एक निश्चय से, एक निर्णय से आप बहुत कुछ बदल सकते हैं। मैं आर कुमार स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने online institute Target with Alok में। दोस्तों, संस्थान के द्वारा जूनियर शिक्षक भर्ती 2021 परीक्षा के लिए एक बहुत ही शानदार निश्चय बैच प्रारंभ हुआ है और निश्चय बैच के बारे में संपूर्ण जानकारियां आपने माननीय रवि सर से प्राप्त की और धीरे-धीरे सभी विषयों के प्रमोशन क्लासेस आपको मिल रही हैं। आप उन क्लासेस का आनंद उठा, उठा रहे होंगे और चीजें आपको बहुत आसानी से समझ में आ रही होंगी। इसी कड़ी में आज विज्ञान की चर्चा हम लोग करेंगे, क्योंकि आप जानते हैं कि विज्ञान को एक विषय के रूप में यहाँ पर शामिल किया गया है, कहीं ना कहीं एक महत्वपूर्ण भूमिका रहने वाली है विज्ञान की। तो आज हम विज्ञान को यहाँ पर शुरू करेंगे और बिल्कुल प्रारंभ से इसे पढ़ेंगे। मैं दोस्तों बता दूं आप सभी को कि विज्ञान में कई सेगमेंट होते हैं, सभी सेगमेंट को आपको अच्छे से पढ़ना होता है। तो विज्ञान में चाहे बॉटनी हो या जूलॉजी हो या फिर फिजिक्स है या केमिस्ट्री हो, जितने भी सेगमेंट होंगे उन सभी को हम बहुत इत्मीनान से, बहुत आराम से, बहुत अस्थायी तौर पर समझते हुए चलेंगे। सबसे बड़ी बात बता दूं आप सभी को, कुछ लोग अभी भी इस संदेह में होंगे कि ये जो भर्ती की परीक्षा है क्या इसमें बीटीसी वाले शामिल नहीं है? बिल्कुल शामिल हैं दोस्तों, इसमें बीटीसी वाले भी शामिल हैं, बीएड वाले भी शामिल हैं, तो निश्चिंत रहिए आप सभी लोग, इसके बारे में न सोचिए। अब रही बात ये जो परीक्षा, इसका लेवल क्या है, अगर लेवल की बात करी जाए तो ये जो लेवल है परीक्षा का सुपर टेट से थोड़ा सा ऊपर और टीजीटी पीजीटी से बहुत नीचे है। तो निसंदेह आप निसंकोच हमें WhatsApp कर सकते हैं 8382966779 पर, और WhatsApp करने के बाद आपको हमसे जुड़ने की प्रक्रिया बहुत आसानी से मालूम हो जाएगी। और अगर आप हमसे जुड़ नहीं पा रहे हैं तो नीचे टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप उस लिंक को फॉलो करिए दोस्तों, और टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ करके बिल्कुल सभी विषय वस्तु आप निःशुल्क प्राप्त करिए। तो आइए हम विज्ञान विषय में आज एक महत्वपूर्ण टॉपिक पढ़ने वाले हैं। बिल्कुल प्रारंभ से विज्ञान को शुरू करेंगे, जिस टॉपिक का नाम है सेल बायोलॉजी। यानी आज हम लोग कोशिका विज्ञान पढ़ने वाले हैं, सेल बायोलॉजी पढ़ने वाले हैं। तो सेल बायोलॉजी पढ़ने से पहले सबसे पहले देखिए आपको समझना पड़ेगा दोस्तों कि यहां पर सेल क्या है या साइटोलॉजी क्या है। तो देखिए हम लोग शुरू करने वाले हैं सेल बायोलॉजी। सेल बायोलॉजी जिसको हम कहते हैं कोशिका विज्ञान, इसे हम क्या कहेंगे दोस्तों, इसे हम कहते हैं कोशिका विज्ञान। तो कोशिका विज्ञान को पढ़ने से पहले पहले आइए समझते हैं कि साइटोलॉजी किसे कहते हैं। देखिए एक शब्द यहां पर बार-बार आता है साइटोलॉजी। साइटोलॉजी हम किसे कहेंगे?
अगर हम साइटोलॉजी की बात करें दोस्तों, ये ऐसा शब्द है जो दो शब्दों से मिलकर के बना हुआ है, मिलकर के फॉर्म हुआ है। एक शब्द देखिए यहां पर क्या बन रहा है, साइटो बन रहा है, और यहां पर आप देखेंगे एक शब्द क्या बन रहा है, लॉजी बन रहा है। बिल्कुल विज्ञान की शुरुआत कर रहे हैं, पहली कक्षा आपकी ऐसे ही रहेगी। दोस्तों साइटो का मतलब होता है सेल, सेल, और लॉजी, लॉजी का मतलब क्या होता है, लॉगोस, सेल एंड लॉगोस। अगर हम देखें तो विज्ञान की भाषा में सेल और लोगोस, दोस्तों इसको हम क्या कहेंगे, अंग्रेजी भाषा में सेल का मतलब होता है स्मॉलेस्ट पार्ट। क्या होता है, स्मॉलेस्ट पार्ट, यानी कि सूक्ष्मतम भाग। और दोस्तों लोगोस का मतलब क्या होता है, स्टडी होती है। क्या होगी, स्टडी हो जाएगी दोस्तों। तो हम कहेंगे study of smallest part of our body that is called cytology. और सबसे छोटा भाग क्या है, सूक्ष्मतम भाग क्या होता है दोस्तों, ये होती है कोशिका। तो कोशिका का अध्ययन विज्ञान की साइटोलॉजी नामक शाखा में किया जाता है। अब देखिए, अब यहां पर एक शब्द आ चुका है आपके सामने, कोशिका। ये दोस्तों कोशिका है क्या, जैसा कि आप देख रहे हैं लिखा गया स्मॉलेस्ट पार्ट, सबसे सूक्ष्मतम भाग। बता दूं मैं आप सभी को, इस धरती पर जितने भी जीव हैं जो जीवित हैं, अगर हम कुछ एक्सेप्शन को छोड़ें जैसे कि विषाणु अकोशिकीय होता है, जितने जीवित प्राणी इस धरती पर हैं अगर हम उन सबकी बात करें तो सभी सजीव कैसे बनते हैं, कोशिकाओं से बनते हैं। दोस्तों हमारे शरीर में क्या है, कोशिकाएं हैं। जैसे आप देखिए सभी निर्जीव वस्तुएं, जैसे जिस बोर्ड पर आप पढ़ रहे हो, आप मुझे देख रहे हो, जिस बोर्ड पर आप पढ़ रहे हो, जिस फोन में आप पढ़ रहे हो, वो निर्जीव वस्तु है। तो सभी निर्जीव वस्तुएं कैसे बनती हैं, ये बनी होती अणुओं से। अणु बनते हैं परमाणुओं से, और परमाणु बनता है इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन से। ये हम सब जानते हैं। तो ये रही निर्जीव वस्तु की बात। लेकिन दोस्तों ब्रह्मांड में जितनी सजीव वस्तुएं हैं, सभी सजीव वस्तुएं कैसे बनती हैं, कोशिकाओं से बनती हैं। जरा समझिएगा आप सभी लोग। आप देखिए दोस्तों, जिस मकान में आप बैठे हैं, ये मकान कैसे बना है, ये मकान छोटी-छोटी ईंटों से बना है। एक अगर रेखा हम खींच दें यहां पर, एक रेखा अगर खींच दी जाए तो ये रेखा कैसे बनी है, छोटे-छोटे बिंदुओं से। यानी छोटे-छोटे बिंदुओं से क्या बन जा रही है, एक रेखा बन जा रही है। जब कोई देश बनता है तो छोटे-छोटे राज्यों से मिलकर बना होता है। जब कोई राज्य बनता है छोटे-छोटे जिलों से मिलकर बना होता है। और जब कोई जिला बनता है तो छोटे-छोटे गांव से मिलकर बना होता है। और दोस्तों जब कोई गांव बनता है तो छोटे-छोटे परिवार, और घर से मिलकर बना होता है। तो संगठन कोई भी है, सबका कोई ना कोई इकाई भाग होता है। जैसे मकान का इकाई भाग ईंट है, इस रेखा में इकाई भाग बिंदु है, राज्य का इकाई दोस्तों राज्य का इकाई भाग जिला है, वैसे सभी सजीवों के शरीर का इकाई भाग क्या है? कोशिका है। कोशिकाएं हैं तो हम जीवित हैं और कोशिकाएं नहीं तो हम जीवित नहीं हैं। कुछ कोशिकाएं ऐसी हैं जो फंक्शनल होती है, कार्य करती हैं, और कुछ कोशिकाएं कार्य नहीं करती। तो आप सोचेंगे व्यक्ति बूढ़ा क्यों होता है? जब कार्य करने वाली कोशिकाएं मरती हैं दोस्तों तो व्यक्ति क्या होता है, बूढ़ा होना शुरू हो जाता है। अभी देखिए, आप दौड़िए, आप कुछ परिश्रम करिए, जब आप थकेंगे तो थकते क्यों हैं? क्योंकि कोशिकाएं मरेंगी। जब कोशिकाएं मरेंगी तो कोशिका के अंदर पावर हाउस है माइटोकॉन्ड्रिया, वो भी खत्म होता है, वो भी मरेगा। जब माइटोकॉन्ड्रिया खत्म होगी तो आपके अंदर ऊर्जा नहीं बनेगी। यानी एक बार छींक दीजिए, लाखों कोशिकाएं मर जाएंगी, और पुनः बैठ जाइए, लाखों कोशिकाएं बन जाएंगी। कोशिकाएं मरती रहती हैं, कोशिकाएं बनती रहती हैं। अब सोचिए, हम लोग सुबह से शाम तक दोस्तों कुछ न कुछ करते रहते हैं, उठना, बैठना, दौड़ना, हमारे अंदर जो अंग हैं वो खाने को पचा रहे हैं, हमारा ब्लड सर्कुलेट हो रहा है पूरे शरीर में, हृदय क्या कर रहा है, पंप कर रहा है, किडनी यानी फेफड़ा, ब्लड जो किडनी है वो यानी गुर्दा, वो ब्लड को छान रही है, फेफड़ा यानी कि लंग्स क्या करता है, ये फेफड़ा ब्लड को, ब्लड में जो ऑक्सीजन है उसको क्या कर रहा है, पूरी बॉडी में भेज दे रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर कर दे रहा है। ये सारे कार्य कैसे संभव है दोस्तों? कोशिकाओं से संभव है। बता दूं, यहां जो क्वेश्चन बनता है, कस्टम इंस्पेक्टर किसे कहते हैं, या कोशिका में द्वारपाल कौन कहलाता है, कोशिका में पावर हाउस कौन कहलाता है, कोशिका में ट्रैफिक पुलिस कौन कहलाता है, कोशिका में आत्महत्या की थैली कौन कहलाती है, कोशिका में पाचन की थैली कौन कहलाता है, कोशिका में सचिव कौन कहलाता है, कोशिका का मास्टरमाइंड कौन कहलाता है, कोशिका में सेंट्रल रूम कौन कहलाता है। ये सारे पॉइंट्स दोस्तों आपको मैं बताऊंगा, वन टू ऑल सब बताऊंगा आपको कि कोशिका में रसोई घर कौन है, सब कुछ बताऊंगा। तो दोस्तों ये समझ गए आप सभी लोग कि सजीवों के शरीर का सबसे सूक्ष्मतम भाग क्या होता है, कोशिका होती है। और इसी कोशिका का अध्ययन हम विज्ञान की जिस शाखा में करेंगे वह क्या दोस्तों, साइटोलॉजी है। आइए हम आगे बात करते हैं कोशिका की। जैसे मैंने आपसे कहा कि कोई भी सजीव है, कोई भी सजीव है, कैसे दोस्तों सजीव का जो शरीर बनता है वो कैसे बनता है, वो कोशिका से बनता है। कैसे बनेगा? कोशिका से बनेगा। अब देखिए, कोशिका यानी कि सेल, हम सेल के विषय में सारी बातें करना शुरू कर रहे हैं। देखिए अगर दोस्तों हम सेल की बात करें, कोशिका की बात करें, तो अगर अपने शरीर का एक छोटा सा टुकड़ा काटें, बहुत मामूली सा अगर भाग हम यहां से काटेंगे तो हमें क्या मिलेगा? कोशिका मिलेगी। कई ट्रिलियन कोशिकाएं हमारे शरीर में है। दोस्तों पूरे शरीर का निर्माण कैसे हुआ है? कोशिकाओं से हुआ है। अगर कोई जीवाणु है उसमें भी कोशिका है, अगर कोई बहुत बड़ा सा व्हेल है उसमें भी कोशिका है। तो दोस्तों कोशिका है क्या? मैंने अभी कहा जैसे मकान कैसे बनता है छोटी छोटी ईंटों से, तो ईंट क्या है? मकान की इकाई। अगर भैया ईंट निकाल दोगे तो मकान रहेगा, गिर जाएगा। आप समझिएगा देश कैसे बनता है? छोटे छोटे राज्यों से। अगर छोटे छोटे राज्यों को अलग कर देंगे तो देश बचेगा? देश तो टूट जाएगा ना, देश का सत्यानाश हो जाएगा। वैसे ही कोशिकाएं हैं तो छोटी, बहुत मामूली सी, लेकिन इन्हीं छोटी छोटी कोशिकाओं से सजीव के शरीर का निर्माण होता है। अगर ये कोशिकाएं नहीं है तो सजीव भी जीवित नहीं है। दोस्तों हम इसी की बात कर रहे हैं। देखिए अगर कोशिका की बात करते हैं, सबसे पहले परिभाषित करने की कोशिश कर रहा हूं कि कोशिका कहते किसे हैं। तो दोस्तों ध्यान रखना, हम कहेंगे कि सजीवों के शरीर की कार्यात्मक एवं संरचनात्मक इकाई। इकाई। तो सजीवों के शरीर की कार्यात्मक एवं संरचनात्मक इकाई क्या है दोस्तों? ये कोशिका है। अब यहां पर जो शब्द आपने देखा कि कार्यात्मक एवं संरचनात्मक इकाई क्या है? कोशिका। अब कार्यात्मक का मतलब क्या है, और यहां पर एक शब्द और लिखा गया है संरचनात्मक, इसका मतलब होता है फंक्शनल। दोस्तों इसका मतलब क्या होता है? स्ट्रक्चरल, यानी सजीवों के शरीर की कार्यात्मक, यानी हमारी बॉडी में जितने भी कार्य हो रहे हैं, जितनी जैविक क्रिया हो रही है, सारी जैविक क्रियाएं कैसे हो रही हैं? कोशिकाओं के द्वारा हो रही हैं। यानी हमारे बॉडी में जितने भी फंक्शन हो रहे हैं, सारे फंक्शन के लिए जिम्मेदार कौन है? सेल है, कोशिका है। जैसे पाचन क्रिया, श्वसन क्रिया, ठीक है ना, रक्त का परिसंचरण, जितनी भी जैविक क्रियाएं हो रही हैं वो दोस्तों कैसे होती हैं? कोशिकाओं के कारण ही संभव हो पाती हैं। और फिर लिखा गया है संरचनात्मक इकाई, यानी हमारे शरीर का एक एक भाग कैसे बना है? कोशिकाओं से बना है। जरा देखिए दोस्तों, जो ब्लड है वो भी क्या है? कोशिका है। हड्डियों को जोड़ने वाला लिगामेंट क्या है? कोशिका है।
मसल्स क्या है? कोशिका है। तंत्रिका तंत्र क्या है? कोशिका है। तो हमारे शरीर का एक एक भाग कोशिकाओं द्वारा बना हुआ है दोस्तों। तो कहते हैं कि यह शरीर की कार्यात्मक और संरचनात्मक इकाई है। कौन है? कोशिका। अब देखिए यहां से एक क्वेश्चन और फॉर्म हो रहा है, बहुत शानदार क्वेश्चन दोस्तों, कि सबसे पहले कोशिका की खोज किसने की है। अब इसका उत्तर दीजिए कि सबसे पहले कोशिका की खोज किसने की है। बता दें आप सभी को 1965 की बात है, सॉरी 1665 की बात है दोस्तों, 1965 नहीं बल्कि 1665 की बात है। 1665 ईस्वी में एक वैज्ञानिक थे जिनका नाम था रॉबर्ट हुक। रॉबर्ट हुक। और ये बात कब की है? ये बात है 1665 की दोस्तों। तो 1665 में रॉबर्ट हुक ने अपने द्वारा, खुद के द्वारा एक माइक्रोस्कोप बनाया हुआ था, यानी जो माइक्रोस्कोप है को बनाया था। अब देखिए हुआ ये कि देखिए पहले जो ये बॉटल हुआ करती थी, आप इस बॉटल को देख रहे हैं, आज से इतने साल पहले यानी 1665 की बात हो रही है, सोचो दोस्तों, उस समय जो ये बॉटल होती थी, इस बॉटल का ढक्कन जो था, जो इस बॉटल का ढक्कन होता था, ये मान लीजिए कोई बॉटल का ढक्कन है, ये बॉटल हो गई ये। अब जरा समझिएगा दोस्तों, ये क्या है, बॉटल हो गई। जो इस बॉटल का ढक्कन था वो लकड़ी के कार्क का बनता था। किसका? लकड़ी के कार्क का। लकड़ी के कार्क का इस बोतल का ढक्कन बनता था। तो 1665 में रॉबर्ट हुक ने क्या किया, इसी लकड़ी के कार्क के ढक्कन को बहुत ही मामूली सा छील दिया, एकदम पतला भाग। इतने पतले भाग को छीलने के बाद क्या किया, खुद के माध्यम से बनाई हुई, खुद के द्वारा बनाई गई एक माइक्रोस्कोप में जब देखा तो इस रॉबर्ट हुक को एक पतली सी लंबी ऐसी संरचना प्राप्त हुई और यही कोशिका की कोशिका भित्ति थी। यानी सबसे पहले कोशिका की खोज लकड़ी के कार्क के अंदर खुद से बनाए हुए माइक्रोस्कोप में रॉबर्ट हुक ने 1665 में की थी। अब, अब आप सोचेंगे कि ये जानकारी हमें कैसे प्राप्त हुई, तो भाई जब रॉबर्ट हुक ने खोज करी थी ना, तो उस खोज का वर्णन किया था अपनी एक पुस्तक में, जिस पुस्तक का नाम था माइक्रोग्राफिया। तो दोस्तों रॉबर्ट हुक ने क्या किया, रॉबर्ट हुक ने 1665 में कोशिका की खोज की और अपने द्वारा लिखी गई एक पुस्तक थी माइक्रोग्राफिया, उसी में इसका वर्णन किया। तो पूछेगा पुस्तक का नाम क्या है, तो आप बताएंगे माइक्रोग्राफिया।
सोलह सौ पैंसठ। ये पुस्तक का नाम था माइक्रोग्राफिया। लेकिन दुर्भाग्य की बात यह है, जिस कोशिका की खोज रॉबर्ट हुक साहब ने की थी वह कोशिका जीवित नहीं थी, वह कोशिका मरी हुई कोशिका थी। तो हमारे सामने एक और भयानक सा प्रश्न आता है कि अगर रॉबर्ट हुक ने मरी हुई कोशिका की खोज की तो जीवित कोशिका की खोज किसने की है? दोस्तों हम बता दें आप सभी को, एक और वैज्ञानिक थे जिनका नाम था एंटोनी वान ल्यूवेनहॉक। इनसे आप क्यों नहीं परिचित होंगे? जीवाणु की खोज किसने की थी? एंटोनी वान ल्यूवेनहॉक ने। तो एंटोनी वान ल्यूवेनहॉक ने ही सबसे पहले दांत की खुरचुनी, जो दांत को खुरचते हैं, दांत की खुरचुनी के अंदर ऐसे पतली सी खुरचुनी थी, उस दांत के खुरचुनी के अंदर जब दांत को खुरचा तो कुछ जीवाणु मिले और सबसे पहले इन्हीं दांत की खुरचुनी में प्राप्त हुए जीवाणुओं के अंदर सबसे पहले जीवित कोशिका की खोज की थी। तो दोस्तों यहां कहेंगे कि जीवित कोशिका की खोज, जीवित कोशिका की खोज की खोज। अब यह प्रश्न आता है कि सबसे पहले जीवित कोशिका की खोज किसने की थी? तो दोस्तों आप तुरंत बताएंगे Antonie van Leeuwenhoek, A V Leeuwenhoek. Antonie van Leeuwenhoek ने सबसे पहले क्या किया था? जीवित कोशिका की खोज की थी 1674 में, ठीक इसके 9 वर्ष के बाद सबसे पहले जीवित कोशिका की खोज हुई थी। तो यहां देखिए सजीवों के शरीर की कार्यात्मक इकाई क्या है? कोशिका दोस्तों। और खोज कौन किया? रॉबर्ट हुक ने। सबसे पहले जीवित कोशिका की खोज किसने की थी? 1674 ईस्वी में जीवाणु की खोज करता एंटोनी वान ल्यूवेनहॉक ने। अब दोस्तों देखिए विज्ञान है और विज्ञान कभी रुकता नहीं, विज्ञान कभी थकता नहीं, विज्ञान निरंतर चलता रहता है, ठीक है, आगे बढ़ता रहता है। दोस्तों यही इंसान की प्रगति का रास्ता होता है। आप सभी से मैं यही कहूंगा, आपको मौके मिले हैं तो उसको भुनाइए। हो सकता है दोस्तों ऐसा दोबारा मौका आपको ना मिले। आप अपने आप को देखिए, अपनी आत्मा से पूछिए कि वर्तमान समय में आप कितनी ऊंचाई पर पहुंचे हैं। क्या जहां पर आप हैं वहां संतुष्ट हैं? क्या जितना आपको मिल रहा है आप उतने से ही खुश हैं? क्या जितना आपको मिला है क्या उतने में ही समाज में आपका जीवन स्तर बहुत ऊंचा है? नहीं दोस्तों, जो व्यक्ति अपने आप से संतुष्ट हो गया, समझिए उसकी प्रगति क्या हुई, रुक गई। हमेशा अपनी इच्छाओं को आगे बढ़ाइए। और आपके सामने एक और मौका आया हुआ है जूनियर भर्ती का, तो मैं कहता हूं जितनी ऊर्जा आपके पास है पूरी ऊर्जा से लग जाइए, पूरी एनर्जी से लग जाइए दोस्तों, और तब तक मत रुकिए जब तक सिलेक्शन आपका ना हो जाए। इतना भी आसान नहीं है।
अगर आप नहीं पढ़ पाते हैं तो खुद से पूछिए, अपनी आत्मा से पूछिए कितना पढ़ने से आपका हो जाएगा। अगर आप नहीं पढ़ पाते तो आप उस माँ बाप के बारे में सोचिए जो खून पसीना बहा करके आपको पढ़ा रहे हैं। अगर आपका नहीं पढ़ने का मन करता तो आप उसको देखिए जो लोग नहीं पढ़े हैं और आज मजदूरी करके अपना जीवन चला रहे हैं, उनको हर चीज की समस्या है। दोस्तों अगर समाज में आपको एक जीवन स्तर अपना मेंटेन करना है तो आपको कहीं ना कहीं सिलेक्शन लेकर के सेट होना है। और दोस्तों सबसे बड़ा, सबसे बड़ी बात यह है कि आपको मौके बहुत कम मिलते हैं। अगर आज ये मौका मिला हुआ है, इस मौके को किसी भी अवस्था में हाथ से मत जाने दीजिएगा दोस्तों। और इसमें, इस लड़ाई में, इस तैयारी में Target with Alok की पूरी टीम, मैं स्वयं आर कुमार आपके समक्ष दोस्तों हमेशा उपलब्ध रहूंगा और हम लोग हर तरीके से जैसे होगा वैसे तैयारी करेंगे। विज्ञान विषय में मैं आपको ये, मैं आपसे ये गारंटी ले रहा हूं कि दोस्तों हम लोग पूर्णांक, पूर्णांक में हम लोग 95% लाएंगे, 95% लिखित के साथ लाएंगे। दोस्तों यहां देखिए विज्ञान कभी रुकता नहीं है और इसी कड़ी में क्या हुआ, विज्ञान आगे बढ़ता रह गया। अब बात आती है दोस्तों कोशिका के सिद्धांत की। तो आप जानते हैं दो वैज्ञानिक थे, दो वैज्ञानिक थे दोस्तों, एक का नाम था, तो हम बात करेंगे यहां पर कोशिका सिद्धांत की। तो दोस्तों दो वैज्ञानिक थे, एक का नाम था स्लाइडेन और एक कौन थे, स्वान थे। दोस्तों एक का नाम था स्लाइडेन, स्लाइडेन और एक का नाम था स्वान। दोस्तों स्लाइडेन और स्वान दोनों अलग-अलग वैज्ञानिक थे, एक प्लांट साइंटिस्ट और एक एनिमल साइंटिस्ट। तो दोनों बहुत दिनों से कोशिका विज्ञान पर अध्ययन कर रहे थे, चर्चा और परिचर्चा कर रहे थे और इसी कड़ी में इन्होंने मिलकर के किताब निकाली। और जो किताब निकाली दोस्तों, उस किताब का देखिए नाम क्या रखा है इन्होंने, उस किताब का नाम रखा था साइटोलॉजी, साइटोलॉजी। और उसी साइटोलॉजी में सबसे पहले कोशिका सिद्धांत दिया गया। क्या दिया गया दोस्तों? कोशिका सिद्धांत दिया गया, यानी कि सेल थ्योरी सबसे पहले कब दी गई? ये दी गई थी अठारह सौ अड़तीस उनतालीस ईस्वी में। और किस पुस्तक में दी गई थी? तो साइटोलॉजी नामक बुक में दी गई थी। और ये बुक किसकी थी? तो ये स्लाइडेन और स्वान की थी। और दोस्तों इस बुक में क्या कहा गया? इस बुक में कहा गया कि सभी सजीवों के शरीर का निर्माण छोटी-छोटी कोशिकाओं से होता है। ठीक दोस्तों, क्या बोला गया इस थ्योरी में, क्या बोला गया? इसमें कहा गया कि जितने भी सजीव हैं, कहा गया जितने भी सजीव हैं, सभी सजीवों के शरीर का निर्माण, सभी सजीवों के शरीर का निर्माण का निर्माण छोटी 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 कोशिकाओं द्वारा होता है, कोशिकाओं द्वारा होता है। क्या बोला गया कि सभी सजीव के शरीर का निर्माण छोटी छोटी कोशिकाओं द्वारा होता है। दोस्तों कोशिकाएं एक या एक से अधिक हो सकती हैं। क्या बोला गया? कोशिकाएं एक या एक से अधिक हो सकती हैं। तो ये सबसे पहले कहां पर ये हमें पढ़ने को मिला दोस्तों? ये हमें जानने को मिला सेल थ्योरी में। और सेल थ्योरी सबसे पहले किसने प्रस्तुत की थी? तो स्लाइडेन और स्वान ने दोस्तों। और किस किस पुस्तक में दी थी? तो साइटोलॉजी में बताया गया कि सभी सजीवों के शरीर का निर्माण छोटी छोटी कोशिकाओं द्वारा होता है। और इसी में एक बात और कही गई थी दोस्तों, वो बात कही गई थी कि कोशिकाएं कोशिकाएं एक या एक से अधिक, कोशिकाएं एक या एक से अधिक हो सकती हैं। देखिए अब ये सारे पॉइंट्स कहां बताए गए? ये सारे पॉइंट बताए गए कोशिका सिद्धांत में कि कोशिकाएं एक या एक से अधिक हो सकती हैं। दोस्तों ये कहां बताए गए पॉइंट्स? ये पॉइंट बताए गए थे सेल थ्योरी के अंतर्गत। और सेल थ्योरी सबसे पहले किसने दिया? तो स्लाइडेन और स्वान ने दिया। आप देख सकते हैं कि सेल थ्योरी में कौन-कौन से पॉइंट्स बताए गए थे। अब यानी कि हमें यहां पर यह समझना पड़ेगा कि कुछ जीवधारी ऐसे हैं जो एक कोशिकी हैं, कुछ जीवधारी ऐसे जो बहुकोशिकी हैं। अगर हम इसकी बात करेंगे तो कुछ जीव ऐसे होंगे जिनमें एक कोशिकाएं होंगी। जैसे आप देखिए, अगर मैंने पहले ही कहा था, अगर अपवाद को छोड़ दे तो विषाणु एक ऐसा जीव कहलाता है जिसमें कोई कोशिका नहीं होती, वो जीवित और मृत के बीच की कड़ी है। लेकिन दोस्तों यहां पर जो परिभाषा है कि इस कोशिकाएं एक या अधिक, एक या एक से अधिक हो सकती हैं, तो ऐसे में क्वेश्चन जब बनेगा कि एक कोशिकीय जीव कौन से हैं, यानी यूनिसेलुलर, एक कोशिकीय, एक कोशिकीय जीव कौन से होते हैं, ठीक है। अब इनको हम कहते हैं यूनिसेलुलर। इन्हें हम क्या बोलेंगे? इन्हें हम कहते हैं यूनिसेलुलर। और दोस्तों फिर पॉइंट बनता है कि बहुकोशिकीय जीव क्या होते हैं, तो बहुकोशिकीय मींस मल्टीसेलुलर। तो मल्टीसेलुलर क्या होता है? तो एक कोशिकीय, और दोस्तों एक क्या होता है? बहुकोशिकीय। अब देखिए अगर हम एक कोशिकीय जीवों की बात करें तो दोस्तों सबसे पहले हम यहां शामिल कर रहे हैं, जैसा कि आप जानते हैं, सबसे पहले जीवाणु। दोस्तों जीवाणु क्या होगा? ये यूनिसेलुलर होता है। जीवाणु है माइकोप्लाज्मा है, माइकोप्लाज्मा है। और इसी कड़ी में जब हम आगे बढ़ते हैं दोस्तों, तो इसी कड़ी में हमें देखने को मिलता है कि अमीबा, आप जानते हैं अमीबा के बारे में, अमीबा सबसे छोटा जंतु है, अमीबा एक कोशिकीय। उसके बाद दोस्तों युगलिना क्या होता है, एक कोशिकीय। युगलिना ऐसा प्राणी है, ऐसा जंतु है जिसके अंदर केवल एक कोशिका होती है, लेकिन यह एकमात्र ऐसा जंतु जो प्रकाश संश्लेषी होता है, यानी कि यह फोटोसिंथेसिस की क्रिया करने वाला जंतु है, इसीलिए इसको पौधे और जंतुओं के बीच की कड़ी कहते हैं। और दोस्तों ये सबसे छोटा जंतु है। आगे हम इसी कड़ी में कह देंगे पैरामीशियम, पैरामीशियम, पैरामीशियम। दोस्तों ये सभी क्या होते हैं, एक कोशिकीय होते हैं। इसके अतिरिक्त बहुत सारे प्राणी आएंगे, जैसे कि नील हरित शैवाल। आप देखेंगे दोस्तों नील हरित शैवाल धरती पर सबसे पहला आने वाला पादप यही है, नील हरित शैवाल, ब्लू ग्रीन एल्गी। और यह एक जैविक खाद भी है। इसके विषय में आपको भली भांति ज्ञात होगा कि यह जैविक खाद है, बायो फर्टिलाइजर्स भी है, एजोला के साथ इसका प्रयोग किया जाता है। अब यहां पर दोस्तों हम बात करेंगे बहुकोशिकी की, कि बहुकोशिकी क्या होते हैं। देखिए अगर बहुकोशिकी की बात करी जाए तो आप सब जानते होंगे कि बहुकोशिकी यानी कि मल्टी सेलुलर। देखिए बहुकोशिकी यानी कि मल्टी सेलुलर। देखो भैया मल्टी का मतलब होता है अनेक, ठीक है ना, सेलुलर का मतलब होता है कोशिकाएं, यानी कि ऐसे जंतु जिनके शरीर में अनेक कोशिकाएं होती हैं वो क्या कहलाते हैं, वो कहलाते हैं मल्टी सेलुलर। तो आप देखेंगे जो बड़े जंतु हैं, विकसित पेड़ पौधे और विकसित जंतु किसमें आएंगे, बहुकोशिकी में। अब हम लोग क्या हैं, बहुकोशिकी हैं। एक बहुत बड़ा पेड़ है, छोटा सा पेड़ है, ये सब क्या है, बहुकोशिकी है दोस्तों। या यूं कहें तो कोशिकाओं को हम दो भागों में और डिवाइड कर देते हैं, आपने पढ़ा होगा प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक। अभी चर्चा करेंगे इसके बारे में भी दोस्तों। पहले बात करेंगे यहां पर बहुकोशिकी के बारे में। देखिए यहां पर कहेंगे विकसित जंतु। अब देखिए विकसित मैं क्यों बोल रहा हूं, अमीबा भी क्या है, जंतु है, पर यह विकसित नहीं है, ठीक है दोस्तों। और कहेंगे विकसित पौधे, विकसित पौधे। अब इन सब में क्या होती, बहुत सारी कोशिकाएं होती हैं, इसीलिए इसमें ऊतक बन जाते हैं, टिश्यू का फॉर्मेशन होता है। जैसे आप जानते हैं कि पौधों के अंदर क्या होता है, पैरेन्काइमा होता है, पौधों के अंदर जाइलम ऊतक होता है जो क्या करता है, मिनरल और वाटर की सप्लाई करवाता है। पौधे के अंदर फ्लोएम नामक टिश्यू होता है जो क्या करता है, फूड सप्लाई करवाता है। तो दोस्तों बहुत सारे ऊतकों का विकास होता है पेड़ पौधों के अंदर।
ठीक है ना। तो दोस्तों ये क्या रहा, एक कोशिकी और बहुकोशिकी की बात कर ले। अब देखिए यहां पर स्लाइडेन और स्वान ने भले ही कोशिका का निर्माण बताया था, कोशिका कैसे बनती है, लेकिन स्लाइडेन और स्वान ये नहीं बता पाए कि कैसे नई कोशिकाओं का निर्माण होता है। इन्होंने कह दिया कि मानव का शरीर पुरानी कोशिकाओं से ब-, दोस्तों इन्होंने कह दिया कि सभी सजीव कोशिकाओं से बने होते हैं, परंतु ये यह नहीं बता पाए कि कोशिकाएं बनती कैसे हैं, कोशिकाओं का निर्माण कैसा होता है। एक और महान वैज्ञानिक आते हैं जिनका नाम है रुडोल्फ विर्चो। ये बात है 1855 की, क्योंकि 1838 में सिद्धांत आया और कोशिका सिद्धांत में कहीं ये नहीं बताया गया था कि कोशिकाओं का निर्माण कैसे होता है। आइए हम बात करेंगे कि दोस्तों इसकी चर्चा कब हुई थी। देखिए तो दोस्तों यहां पर बात करेंगे कोशिका निर्माण की। कोशिका निर्माण, कोशिका निर्माण की बात करेंगे दोस्तों। सबसे पहले कोशिका के निर्माण की अगर बात करें, देखिए स्लाइडेन और स्वान ने भले कोशिका की थ्योरी, सेल थ्योरी प्रस्तुत की, कोशिका के बारे में सबसे पहले कुछ बताने की कोशिश की, लेकिन दोस्तों दुर्भाग्य की बात यह है कि वो लोग ये नहीं बता पाए कि कोशिकाएं कैसे बनती हैं। तो दोस्तों एक वैज्ञानिक आते हैं जिनका नाम था रुडोल्फ विर्चो। नाम क्या था इनका? रुडोल्फ विर्चो। तो सबसे पहले रुडोल्फ विर्चो ने, विर्चो ने दोस्तों क्या किया है, तो सबसे पहले रुडोल्फ विर्चो ने कोशिका के सिद्ध-, कोशिका का निर्माण कैसे होता है इसके बारे में बताने की कोशिश की। देखिए इन्होंने क्या बोला है, इनका एक शब्द है सेलुला ई सेलुला। भैया इनका एक शब्द है सेलुला ई सेलुला। इसका मतलब यह है कि कोशिका से कोशिका, इसका मतलब यह है कि पुरानी कोशिकाओं से नई कोशिकाएं बनती हैं। दोस्तों ये लक्ष्य आपका है ना, शिक्षक भर्ती की परीक्षा, जूनियर शिक्षक भर्ती, दोस्तों इसी लक्ष्य को आखिरी मान लो और इसी लक्ष्य को आखिरी मानते हुए आप निरंतर कठिन परिश्रम करिए। निश्चय बैच है और ये दोस्तों निश्चित है कि इस निश्चय बैच से ही आप सफलता के परचम तक पहुंच जाएंगे, सफलता की ऊंचाई तक पहुंच जाएंगे। दोस्तों इसीलिए आप हमें WhatsApp करेंगे, WhatsApp करके आप हमसे सिलेबस के बारे में जुड़ सकते हैं, पूछ सकते हैं। आप हमसे कैसे तैयारी करनी इसके बारे में पूछ सकते हैं, कैसे पाठ्यक्रम है आपका उसके विषय में पूछ सकते हैं। यदि आप इच्छुक हैं तो आप हमारी बैच से ज्वाइन हो सकते हैं। दोस्तों चलिए देखिए, इनका मतलब था पुरानी कोशिकाओं से नई कोशिकाएं बनती हैं। किसने कहा था? 1855 में रुडोल्फ विर्चो ने कहा था कि पुरानी कोशिकाओं से नई कोशिकाओं का निर्माण हो जाता है। आइए जरा देखते हैं कैसे। भैया 1855 में तो इन्होंने कह दिया कि सेलुला ई सेलुला, अपनी भाषा में बोल दिए कि सेलुला ई सेलुला। लेकिन देखने वाली बात यह है दोस्तों कि कैसे पुरानी कोशिकाओं से नई कोशिकाएं बन जाती हैं। आइए एक मजे की बात हम लोग यहां पर कर लें। देखिए, जैसे आपको पता है दोस्तों कि लार्जेस्ट सेल ऑफ ह्यूमन वो दोस्तों क्या होती है, सबसे बड़ी कोशिका क्या होती है हमारे अंदर, मानव के अंदर ओवम। और मानव के अंदर सबसे छोटी कोशिका क्या होती है, स्पर्म होती है। यानी इसको हम कहते हैं अंडा, अंडाणु। क्या बोलते हैं इसको? अंडाणु बोलते हैं। मानव शरीर की सबसे बड़ी कोशिका है अंडाणु। और दोस्तों स्पर्म यानी कि शुक्राणु मानव शरीर की सबसे छोटी कोशिका है। क्या होती? शुक्राणु। और हम क्या सिद्ध कर रहे हैं? सेलुला ई सेलुला को। जब दोनों मिलती हैं दोस्तों, कहां मिलेंगी? जब दोनों मिलेंगे फैलोपियन ट्यूब में, तो दोनों के बीच क्या होता है? निषेचन होता है, फर्टिलाइजेशन। और निषेचन की घटना के बाद भाई क्या बनता है? युग्मनज बनता है। युग्मनज यानी कि जाइगोट बनता है। क्या बनेगा भाई? जाइगोट बनेगा। और दोस्तों जाइगोट से क्या होगा? एक भ्रूण का विकास होता है दोस्तों, एक एम्ब्रियो का विकास होता है, एक एम्ब्रियो का विकास होता है भैया। और यही एम्ब्रियो आगे दोस्तों क्या बनता है? शिशु बन जाता है। देखिए, यानी कि दो पुरानी कोशिकाओं से मिलकर के क्या बनी? नई कोशिका बन गई, भ्रूण का निर्माण हो गया। तो इसीलिए कहा गया कि सेलुला ई सेलुला यानी पुरानी कोशिकाओं से ही नई कोशिकाओं का निर्माण होता है। और सबसे पहले ये किसने बताया? रुडोल्फ विर्चो ने बताया था। अब आइए एक महत्वपूर्ण विषय पर और चर्चा कर लें। सबसे बड़ी कोशिका का नाम यहां पर आया है, तो चलिए इसके बारे में थोड़ा सा और जानकारी हम ले लें कि सबसे बड़ी कोशिका क्या है, सबसे छोटी कोशिका क्या है। दोस्तों तमाम दबाव को देखते हुए मैंने कुछ ट्रिक, कुछ अपना तरीका तैयार किया है और अपने तरीके से जो चीजें रट्टा मारने वाली है ना, आपको हम ट्रिक ही पढ़ाएंगे। दोस्तों ये विशेषता रहेगी मेरी, मैं आपको पूरा साइंस 100% कॉन्सेप्ट और 100% ट्रिक में खत्म करूंगा, ताकि जहां पर याद ना कर पाओ वहां पर ट्रिक, जहां पर समझ ना पाए और वहां पर कॉन्सेप्ट। तो दोस्तों दोनों को, दोनों के संगम से हम लोग आसानी से अपने लक्ष्य की तरफ अग्रसर हो जाएंगे और फाइनली हम लोग अपने टारगेट तक पहुंच जाएंगे, अपने गोल तक पहुंच जाएंगे। दोस्तों जो शिक्षक भर्ती परीक्षा है, इस परीक्षा में जो भी करना हो, आपको जितनी मेहनत करनी हो, जितनी तैयारी करनी हो, जितनी ऊर्जा है, सब लगा दीजिए। समझिए कि आपके लिए आखिरी मौका है। हालांकि अपॉर्चुनिटी फिर मिलेगी, लेकिन अगर इसी मौके को आखिरी मानेंगे तो निश्चित तौर पर आप सफलता को प्राप्त कर जाएंगे दोस्तों। और मेरी हर छात्र से जो मुझे सुन रहा है, मैं उससे बिल्कुल दोस्तों ये रिक्वेस्ट करूंगा, हम्बल रिक्वेस्ट करूंगा कि अपने भविष्य से खेलना बंद करिए। अब वो समय नहीं रहा। आपकी शिक्षक भर्ती की परीक्षा पांच वर्ष में एक बार क्लियर होती है। अगर मौका मिल रहा है तो मौका हाथ से निकल ना पाए, और इस मौके को भुनाने के लिए target with Alok online institute बिल्कुल तत्पर खड़ा है आप सभी के लिए। तो दोस्तों यहां देखिए बात करते हैं पुरानी कोशिकाओं से क्या बनी, नई कोशिकाओं का निर्माण हो गया। आइए हम कुछ विशेष बात और करेंगे इसमें। दोस्तों विशेष बात यह है, देखिए क्वेश्चन बनता है सबसे बड़ी कोशिका, सबसे छोटी कोशिका और सबसे लंबी कोशिका वाला। तो मैं आपको एक ट्रिक बताऊंगा। अच्छा आप ये बताइए कि गांव में मम्मी को क्या कहते हैं? तो गांव में मम्मी को देखिए कुछ लोग पहले अम्मा, पहले माता जी बोलते थे, माता पहले माई कहते थे, माई से माता जी, माता जी से आ, मम्मी, मम्मी से मॉम, और मॉम के बाद मम्स, है ना। मम कोई कहता है, कोई माँ कहता है, कोई माँ कहता है, तमाम चीजें हैं। जैसे पिताजी पहले बाबूजी हुआ करते थे, बाबूजी से पिताजी हुए, पिताजी से डैडी हुए, डैडी से डैड हो गए, डैड से डैड। तो कितने लोग पापा कहते, पापा से केवल पापा बोलेंगे, फिर कहेंगे पप्स, पप्स, हाय पॉप्स, फिर कहेंगे हाय पा। तो <laughs> तमाम चीजें हैं। ये नाम जो है दोस्तों ऐसे होता है। तो गांव में समझिए कि मम्मी को क्या बोलते हैं, मम्मी को माई कहते हैं। अब सोचिए कोई एक लड़का है छोटा सा, एक लड़का है, वो दोस्तों अपने माई जो है छोटी माई थी, छोटी है छोटकी माई, बड़ी है तो बड़की माई। अब दोस्तों ये क्या कर रहा है, ये लड़का छोटी माई के पास खड़ा है और खेल रहा है, अच्छे से खेल रहा है, लेकिन है बहुत शरारती, बहुत शैतान है। ये शरारत कर रहा है। तो पहले छोटी माई ने क्या किया, मना किया कि बाबू शरारत मत करो, अच्छे से रहो। फिर ये नहीं मानता है, इन्होंने फिर क्या मना किया, फिर भी नहीं मान रहा है। तो तीसरी बार फिर छोटी माई ने मना किया कि शरारत मत करो और अच्छे से खेलो, लेकिन ये नहीं माना। तो छोटी माई ने क्या किया दोस्तों, हाथ से मार दिया, यूं मार दिया। तो बच्चे बड़े शैतान होते हैं, ये कुछ देर के लिए मान गया, लेकिन फिर शरारत करना शुरू कर दिया। और जैसे फिर शरारत किया तो छोटी माई ने क्या किया दोस्तों, इसको पैर से मार दिया। और हमारी भोजपुरी में पैर को लात भी कहते हैं। तो देखिए ट्रिक हमने कैसे बनाई कि छोटी माई बस लात मारती है, है ना। ट्रिक दोस्तों कैसे बनाई हमने, तो ट्रिक हमने बनाई है कि छोटी माई, छोटी माई बस लात मारती है, लात मारती है। पढ़ते रहिए दोस्तों, पढ़ते पढ़ते पूरा विज्ञान खत्म हो जाएगा। तो छोटी माई बस लात मारती है। कोशिका का सामान्य परिचय हम लोग पढ़ रहे हैं, पूरी क्लास आपको मिलेगी डिटेल से दोस्तों। देखिए छोटी माई बस लात मारती है, तो यहां देखिए कुछ पॉइंट आपको दिख रहे होंगे। जैसे सबसे पहला पॉइंट क्या है, छोटी माई, तो सबसे छोटी कोशिका, सबसे छोटी कोशिका, सबसे छोटी कोशिका दोस्तों छोटी हो गया। अब उसके बाद देखिए क्या है, उसके बाद यहां पर माई है, तो बंधु माई से क्या होता है, माइकोप्लाज्मा। क्या हो जाएगा, माइकोप्लाज्मा गैलीसेप्टिकम। इसका नाम देखिए क्या है, माइकोप्लाज्मा गैलीसेप्टिकम की जो कोशिका होती है वो सबसे छोटी कोशिका होती है दोस्तों। इसी को हम कहते हैं PPLO, pleuro pneumonia like organism. क्या बोलेंगे, प्लूरो निमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म, इसी को हम कहते हैं। और दोस्तों उसके बाद क्या हो जाएगा, फिर देखिए क्या है, ब, तो ब से क्या हो जाएगा, सबसे बड़ी कोशिका। क्या होगा, सबसे बड़ी कोशिका हो जाएगा कि सबसे बड़ी कोशिका, लार्जेस्ट सेल इन एवर। दोस्तों फिर हम क्या बोलेंगे यहां पर, हम कह देते सौ से सा, देखिए शुतुरमुर्ग का अंडा, आप जानते हैं शुतुरमुर्ग सबसे बड़ा पक्षी है और शुतुरमुर्ग का अंडा भी सबसे बड़ा अंडा होता है। तो शुतुरमुर्ग के अंडे की जो कोशिका होती है वो सबसे बड़ी कोशिका है दोस्तों। फिर देखिए क्या लिखा गया है, लिखा गया ला, तो ला देखिए क्या हो जाएगा, ला हो जाएगा सबसे लंबी कोशिका। क्या होगी, सबसे लंबी कोशिका। और सबसे लंबी कोशिका की अगर बात करी जाए तो आप क्या बता दोगे, आप बता दोगे त। दोस्तों त से क्या हो जाएगा, तो त से हो जाएगा तंत्रिका तंत्र। क्या हो गया, तंत्रिका तंत्र, यानी कि जो न्यूरॉन सेल होती है, क्या होती है दोस्तों, जो न्यूरॉन सेल होती है वो सबसे लंबी कोशिका लगभग 90 सेंटीमीटर से 100 सेंटीमीटर तक लंबी होती है। तो सबसे लंबी कोशिका दोस्तों किसकी होती है, वो होती है तंत्रिका तंत्र की। तो यहां देखिए सबसे छोटी कोशिका किस चीज की, माइकोप्लाज्मा गैलिसेप्टिकम की, पीपीएलओ। सबसे लंबी कोशिका किसकी भैया, तो शुतुरमुर्ग। सबसे बड़ी कोशिका किसकी, शुतुरमुर्ग के अंडे की। दोस्तों फिर दिया हुआ है कि सबसे लंबी कोशिका किसकी है, ये किसकी है, ये है तंत्रिका तंत्र यानी कि न्यूरॉन की, ये सबसे लंबी कोशिका है। अब यहां पर देखिए एक प्रश्न बन जाता है, क्वेश्चन ये बन जाता है कि मानव शरीर की, किसकी, मानव शरीर की, मानव शरीर की सबसे सबसे बड़ी कोशिका क्या है, सबसे बड़ी कोशिका, मानव शरीर की सबसे बड़ी कोशिका क्या है, ये दोस्तों क्वेश्चन हमारा बन जाता है। और फिर क्वेश्चन ये बनता है कि मानव शरीर की, मानव शरीर की शरीर की सबसे छोटी कोशिका, सबसे छोटी कोशिका क्या होती है? सबसे छोटी कोशिका क्या है? तो जब बड़ी पूछेगा तो बस एक पॉइंट आप बोलेंगे अंडाणु। दोस्तों फीमेल के, फीमेल का अंडाणु यानी कि ओवम। अगर पूछेगा सबसे बड़ी कोशिका क्या है तो अंडाणु बोलेंगे, फीमेल का अंडाणु। अगर क्वेश्चन ये पूछता है कि सबसे छोटी कोशिका क्या है दोस्तों, तो शुक्राणु, शुक्राणु, ठीक है, शुक्राणु यानी कि स्पर्म। तो जो स्पर्म सेल होती है वो सबसे छोटी कोशिका है। और दोस्तों जो यहां पर कौन सी कोशिका है? अंडाणु, ये सबसे बड़ी कोशिका होती है मानव की। और यहां दोस्तों अगर हम बात करें न्यूरॉन सेल की, तो न्यूरॉन सेल सबसे लंबी सेल होती है। अगर हम बात करें यहां पर किसकी, शुतुरमुर्ग के अंडे की, ऑस्ट्रिच के एग की सेल की, तो दोस्तों सबसे बड़ी सेल होती है, एवर द सबसे, एवर द लार्जेस्ट सेल. अगर हम बात करें माइकोप्लाज्मा गैली सेप्टिकम की, तो ये सबसे छोटी कोशिका होती है। तो दोस्तों कोशिका विज्ञान से ऐसे क्वेश्चन आते हैं। अगर हम कोशिका विज्ञान की बात करें तो अभी हमें कोशिका विज्ञान में बहुत कुछ पढ़ना है, जैसे प्रोकैरियोटिक सेल, यूकैरियोटिक सेल, जैसे कि आपको मिलेगा पढ़ने को प्लांट सेल कौन सी है, एनिमल सेल कौन सी है, या फिर माइकोप्लाज्मा जो यहां पर पूछता है कि हरित लवक किसमें होता है और किसमें नहीं होता, सेंट्रोसोम किसमें होगा किसमें नहीं होगा। दोस्तों सारे पॉइंट्स हम पढ़ेंगे। माइटोकॉन्ड्रिया का स्ट्रक्चर क्या होता है, राइबोसोम के बारे में पढ़ेंगे हम सभी लोग, इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जिसे हम कोशिका का कंकाल कहते हैं, इसके विषय में हम पूरी जानकारी यहां पर आप सभी के साथ साझा करेंगे। तो आज कोशिका का संक्षिप्त परिचय मैंने आप सभी को दिया है। मुझे उम्मीद है कि आपको क्लास समझ में आई होगी। आगे के सेगमेंट के साथ मैं फिर से आऊंगा और कोशिका में हम लोग और भी सारे पॉइंट समझेंगे जो दोस्तों कोशिका में बन सकते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट। तो एक बार मैं दोस्तों आपसे फिर से आग्रह करूंगा, एक बार मैं, मैं आपसे फिर से कहूंगा कि अगर आपको ऐसे ही क्लास चाहिए तो संस्थान से जुड़ने के लिए आपको नंबर स्क्रॉलिंग में मिल रहा होगा, स्क्रॉल हो रहे नंबर पर आप हमें WhatsApp कर सकते हैं दोस्तों। या फिर क्या करना है आपको, यहां देखिए तिरासी बयासी छियानवे सड़सठ उन्यासी, इस नंबर पर भी आप WhatsApp करेंगे और WhatsApp करने के बाद बैच के बारे में सभी जानकारियां आपको आसानी से प्राप्त हो जाएंगी। दोस्तों फिर मिलते हैं कोशिका के एक नए सेगमेंट के साथ। आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद।